So friends, Doppler effect हमने गो थ्रू कर लिया। अब हम देखेंगे डोपलर इफेक्ट के लिमिटेशंस क्या होते हैं, क्योंकि कुछ कंडीशंस होती है जहाँ पे हम डोपलर इफेक्ट का हमने जो फॉर्मूला देखा था वो अप्लाई नहीं कर सकते, या फिर उसको थोड़ा बहुत चेंज करने की हमको ज़रूरत पड़ेगी। जैसे फर्स्ट केस हमारा हो गया कि हमारा जो ऑब्जर्वर और जो मेरा सोर्स, जो भी हमने इन दोनों के बीच में रिलेटिव मोशन कंसिडर किया है, इनकी वेलोसिटी लेट से मेरा सोर्स ऑब्जर्वर की तरफ आ रहा है, ऑब्जर्वर रेस्ट पे है या फिर ऑब्जर्वर भी मूव कर रहा है, इन दोनों के बीच जो भी रिलेटिव वेलोसिटी होगी this should be very less compare to the velocity of sound. अगर वेलोसिटी ऑफ साउंड अगर आप एयर के अंदर लेते हो, सो ज़ीरो डिग्री टेम्परेचर पे ही होता है कुछ thirty two metre per second, temperature बढ़ेगा तो इसका वेलोसिटी भी चेंज होगा, ठीक है। सो जो भी आपका साउंड का वेलोसिटी होगा एयर में, उसके कंपेरेबल ये काफ़ी छोटा होना चाहिए। अगर इसकी वैल्यू इसके पास में या फिर इससे ज़्यादा होती है तो आपको डोपलर इफेक्ट फील ही नहीं होगा। उसका एक रीज़न है कि अगर आप ही साउंड की स्पीड से ज़्यादा जा रहे हो, फॉर एग्जांपल जैसे मान लो यहाँ पर हमारा ऑब्जर्वर है और यहाँ पर हमारा सोर्स है, राइट। अगर मेरे ऑब्जर्वर का वेलोसिटी या मान लो ऑब्जर्वर का डायरेक्शन इस केस में उससे दूर जा रहा है, ठीक है, अब आपका साउंड जो भी स्पीड से आ रहा है, लेट से थ्री थर्टी टू या थ्री फोर्टी, अगर आपका ऑब्जर्वर उसकी स्पीड से ज़्यादा स्पीड से दूर जा रहा है कंटिन्यूसली, तो साउंड तो कभी उस तक पहुंच ही नहीं पाएगा ना, बराबर ना, क्योंकि अगर साउंड की स्पीड से आप फास्ट जा रहे हो ऑपोजिट डायरेक्शन में, तो आप साउंड आप तक कभी पहुंचेगा ही नहीं, साउंड पहुंचेगा ही नहीं तो आप, आपके लिए फ्रीक्वेंसी चेंज होगा ही नहीं, अपरेंट फ्रीक्वेंसी आपको मिलेगा नहीं और डोपलर इफेक्ट आपको फील नहीं होगा। तो ये पहला लिमिटेशन है कि आपका जो भी रिलेटिव वेलोसिटी होगा वो साउंड के वेलोसिटी कंपेरेबल काफ़ी छोटा होना चाहिए। एक और इंपॉर्टेंट चीज़ हमको देखना है यहाँ पे कि आपका जो भी डोपलर इफेक्ट एक्ट करेगा किनके बीच में, आपके सोर्स और ऑब्जर्वर के बीच में, तो इन दोनों का मोशन एक स्ट्रेट लाइन में होना चाहिए। Let's say if both are moving, let's say observer is moving away from the source and source is moving towards the observer, तो ये मोशन स्ट्रेट लाइन में होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर ये स्ट्रेट लाइन में नहीं होता, दोनों का लाइन ऑफ एक्शन अलग अलग है, तो आपका डोपलर इफेक्ट हमने जैसे पढ़ा था, हमने जो फॉर्मूला फिगर आउट किया था लास्ट में, वो आप यहाँ पे अप्लाई नहीं कर पाओगे। This is second limitation. And third limitation, so, uh, तीसरा लिमिटेशन हमारा कुछ ऐसा है कि हम यहाँ पे कंसिडर कर रहे हैं कि आपका साउंड जो ट्रैवल करेगा वो एयर के थ्रू ही करेगा, राइट। बट यहाँ पे हमने वर्ड यूज़ किया है एयर, ना कि विंड। इन दोनों के बीच काफ़ी डिफरेंस होता है। आपका एयर जब फ्लो करता है उसे हम विंड कहते हैं। अगर आपका मीडियम जो कि एयर, अगर यही मूव कर रहे हैं, लेट्स से मेरा सोर्स साउंड क्रिएट कर रहा है, यहाँ से साउंड आ रहा है ऑब्जर्वर तक, बराबर। अगर मेरे मीडियम में ही डिस्टर्बेंस है, मेरे मीडियम में ही मूवमेंट हो रहा है, मेरा एयर मूव कर रहा है, जिसको हम विंड बोलेंगे, दोनों में से किसी भी एक डायरेक्शन में, तो हमने जो फॉर्मूला लिखा था उसको हम डायरेक्टली यूज़ नहीं कर सकते, उसमें कुछ मॉडिफिकेशंस करने की ज़रूरत पड़ेगी। So these are three limitations of Doppler effect.